गर्मियों में ठंडा ठंडा कूल कूल सा पके आमों का डेज़र्ट बनाती हूँ। बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है और इससे पहले आपने इस तरीके से डेज़र्ट नहीं बनाया होगा और बहुत ही कम समय में बहुत झटपट से बन जाता है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे फ्रेंड? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे और खैरियत से होंगे। चलिए आज डेज़र्ट बनाना शुरू करते हैं आम से। तो ये मैंने एक कढ़ाई ले लिया है और इसमें मैंने एक चम्मच घी डाला है। आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। अब मैंने इसे अच्छे से मेल्ट कर लिया है, यानी कि अच्छे से गर्म कर लिया है। अब मैंने इसमें कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए थे, ये अपने पसंद से आप जो चाहें वो ले सकते हैं। ये मैंने दो चम्मच काजू ले लिया था, दो चम्मच बादाम लिया है और चिरौंजी भी ले ली है और किस किशमिश भी ले लिया है। तो मैंने अपने पसंद से ड्राई फ्रूट लिया, आपको जो पसंद है वो ले लीजिएगा और इसे अच्छे से ड्राई कर लीजिएगा। अब मैंने इसमें आधा कप सिमई ले ली है। ये सिमई ब्राउन वाली सिमई है। अगर आपके पास सफ़ेद सिमई हो तो आप उसे अच्छे से ब्राउन कर लीजिए। और देखिए मैंने घी अलग से बिल्कुल भी नहीं डाला, वही घी में, उसी घी में मैं इसे फ्राई कर लूँगी। अगर आपके पास वाइट वाली हो तो उसे थोड़ा टाइम लगेगा चलाते हुए, क्योंकि ये भुंजी हुई है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। तो अब मैंने इसमें दो कप भरकर दूध डाल दिया है और दूध डाल के इसे अच्छे से पका लेंगे। और इसे जब तक पकाएंगे, ये मेरा दूध जो है ना बॉयल किया हुआ है दूध था, तो अगर आपके पास कच्चा दूध हो तो वो भी डाल सकते हैं आप, उसे भी डाल के अच्छे से एक बार बॉयल ले लीजिएगा और फिर slow low to medium flame में इसे पकने देंगे। और जब तक इसे पकाएंगे जब तक हमारी सिमई ये गल नहीं जाएगी, यानी कि हमारी सिमई नहीं पक जाती है, तो जब तक हमें इसे पकाना है और चलाते रहना है। और देखिए ये एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे, तो ये मैंने एक बॉल ले लिया है, दो कप भरकर मैंने इसमें कस्टर्ड पाउडर डाला है। और अब मैं इसमें दूध डाल के इसकी एक अच्छी सी बिसलरी बना लूँगी, यानी कि अच्छा सा पेस्ट बना लूँगी और इसमें गुठली बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए मैंने इतना इसे अच्छा सा पेस्ट ऐसा बना लिया है, पतला सा बिल्कुल बनाना है, घोल ऐसा बना के अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें देखिए डालूंगी और डालने से पहले एक बार आप ध्यान रखिएगा कि एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे। और ये देखिए हमारी सिमई पक गई है, यानी कि सिमई बहुत अच्छे से गल गई हैं। तो अब हम इसमें कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे। और कस्टर्ड पाउडर डालने से पहले देखिए एक बार हम चला लेंगे इसे अच्छे से। चलाने के बाद में हम इसमें कस्टर्ड पाउडर डालेंगे और बहुत ही जल्दी कस्टर्ड पाउडर पकने लगता है, तो इस बात का ध्यान रखना है कि हमें चला कर डालना है कस्टर्ड पाउडर को। ये देखिए नीचे जम जाता है ना, तो इस तरीके से एक बार ज़रूर चला लीजिएगा और चलाने के साथ साथ इसे डालते जाइए और चलाते जाइए। और मैंने इसमें सब डाल दिया है और ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसे पका लिया था दस मिनट तक की। और ये देखिए अच्छा से गाढ़ा हो गया है। अब मैंने इसे गैस से उतार लिया है। उतारने के बाद में देखिए इसे चम्मच से इस तरीके से चलाते रहेंगे पाँच से दस मिनट तक की, क्योंकि इसके ऊपर जो मलाई ऐसी आ जाती है ना वो नहीं आनी चाहिए। तो मैं इसे इस तरीके से चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब मैंने ये देखिए आम ले ली ले लिया।
और ये देखिए थोड़ा सा ठंडा होने लगा है तो अब मैंने जो ड्राई फ्रूट मैंने इसे फ्राई करके रखे थे ना तो वो अब इसमें डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छा से ठंडा हो जाएगा। और ये देखिए अब मैं इसमें चीनी डाल ली हूँ और चीनी डाल के इसे पाँच मिनट और पकाऊंगी। तो ये चीनी डाल के ज़्यादा देर नहीं पकाना है क्योंकि हमारी सारी चीज़ें पक चुकी हैं, अच्छे से पकी हुई हैं। तो अब हमने चीनी डाल के इसे पका लिया है। अब क्या करना है, अब मैंने इसे ठंडा कर लेना है थोड़ा सा। ठंडा करने के बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसमें क्या करना है। और ये बहुत अच्छे से देखिए ठंडा होने लगा है। और अब मैंने ये दो आम ले लिए थे और ये आम केसर वाले आम हैं तो इसे इस तरीके से मैं कट कर लूँगी और कट करने के बाद मैं इसका पल्प निकाल लूँगी। और देखिए पल्प निकालने के लिए इस तरीके से जो कट लगा के हम पल्प निकालेंगे, बहुत ही आसानी से निकल ही आते हैं और बहुत ही झटपट से निकल आएंगे। ये देखिए चम्मच की सहायता से हम इस तरीके से निकाल लेंगे तो बहुत ही ईज़िली निकल जाते हैं। एक बार और आपको इस तरीके से कट करके दिखा रही हूँ। और ये देखिए इस तरीके से मैंने ये सारे पल्प्स दोनों तरीके से निकाल लिए। एक मैंने छोटे पीस के निकाले हैं और एक थोड़े बड़े पीस निकाले वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगी इसका क्या करना है। तो ये देखिए मेरे दोनों आम के पीसेस निकल ही आए हैं, एक छोटे हैं एक बड़ा है। तो अब मैं छोटे वाले को रख देती हूँ साइड में और बड़े वाले को मैं मिक्सी ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये मेरे दोनों आम लग गए थे तो दोनों आम का मैंने पल्प निकाल लिया है। इस तरीके से इसे ग्राइंड में मैंने कर लिया है। अब मैंने क्या करना है, चलो इसे करते हैं। मैंने ये ब्रेड ले लिए हैं, पाँच से छः ब्रेड लिए हैं, वाइट वाले ब्रेड लिए हैं। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, बट वाइट ब्रेड से देखने में बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। तो इस तरीके से मैं साइड के कॉर्नर निकाल लूँगी और इसे वेस्ट नहीं करना है। आप इसका ब्रेड क्रम बना सकते हैं या कोई मीठा बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैं सारे इसके साइडर निकाल लूँगी, क्योंकि साइडर निकालने से थोड़ा सा लुक अच्छा लगता है। बाकी आप चाहें तो इसी तरीके से भी बना सकते हैं। और अब ये देखिए हमारा कस्टर्ड भी बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब जो हमने प्यूरी बनाई थी ना आम की, तो वो इसमें डाल देंगे। इस बात का ध्यान रखना है, कस्टर्ड एकदम ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। तो मैंने इसमें देखिए आम की जो प्यूरी बनाई थी उसे बना के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मैंने इसे मिला लिया है और हल्के हाथों से करना है। और ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया और इसका कलर देखिए कितना अच्छा, मैंने इसमें कोई अलग से कलर नहीं डाला है, ये आम का ही कलर है और बहुत ही अच्छा सा लुक आ गया। बट मेरा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया था क्योंकि मैं दूसरा काम करने लगी थी, ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो आप चाहें तो इस वक्त अगर गाढ़ा हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा ठंडा दूध डाल सकते हैं, आधा कप, तो ये एकदम बेटर इसका अच्छा सा बेटर बन जाएगा। तो अब मैंने ये ब्रेड लिया है, इसे क्या करना है, इस तरीके से जो मैंने छोटे वाले पीस लिए थे ना आम के, उसे इस तरीके से इस पर रखेंगे और ये हम इस तरीके से सारे अच्छे से पोर कर लेंगे।
अब इसके ऊपर दूसरा वाला स्लाइस रखकर अच्छे से थोड़ा सा हाथों से प्रेस कर लेंगे। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा सैंडविच बन गया है। आप चाहें तो इसे इसी तरीके से भी ट्राई कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, बट मैं इसे देखिए फोर साइड में मैं कर लूँगी, यानी कि स्क्वायर शेप में मैंने फोर पीस कर लिए हैं एक ब्रेड के। और ये देखिए इस तरीके से तैयार हो गए हैं। अब इस तरीके से तैयार होने के बाद अब हम क्या करते हैं, जो हमने वो आम का और सिमई का बैटर बनाया है, यानी कि उसका कस्टर्ड बनाया हुआ है तो उसके ऊपर इसमें पोर कर देंगे और ये इसे ठंडा ठंडा करके सर्व करेंगे। बहुत ही ठंडा ठंडा, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, तो बहुत ही अच्छा लगता है, खाने में भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। मैंगो का डिज़र्ट बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट वगैरह लगा दूँगी। और अब चलते हैं दूसरा डिज़र्ट बनाने के लिए। तो चलिए दूसरे डिज़र्ट को किस तरीके से बनाएंगे, तो मैंने ये ब्रेड ले लिया था और इसे अच्छा सा बेलन से अच्छे से मैं इसे पतला कर लूँगी। और इस बात का ध्यान रखना, ब्रेड हमें ताज़ी लेनी है। अगर हमारी ब्रेड ज़रा सी भी बासी हुई तो वो फिर फोल्ड नहीं हो पाएगी। अब इस तरीके से आम के चम्स रख के इस तरीके से रोल बना देंगे और जो बिसलरी बनाई थी ना, उसी से हम इसे अच्छे से फोल्ड करके चिपका देंगे, क्योंकि ये रोल बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। और ये देखिए हमारा रोल तैयार हो गया। आम आम रोल है ये, बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया। देखिए कितनी आसानी से तैयार हो गया और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और देखने में लुक तो आपको नज़र ही आ रहा है कितना अच्छा है। तो इस तरीके से देखिए मैंने सारे रोल बना लिए हैं। अब इसके ऊपर भी वही वाला हम इस तरीके से डाल देंगे और ये देखिए अब इसे ठंडा ठंडा कर कर सर्व करेंगे और हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।